हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सभी एक बार फिर से आप सभी का वाईपी कंप्यूटर ग्यान में वेलकम है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या आप डिजाइनिंग करते हैं और आपको हिंदी टापिंग करने में काफी समस्य होती है और यदि आप यहाँ पर कोरल ड्रा में आप टी खांड फंट का प्रियोग करना नहीं जानते हैं तो आपको हम बताएंगे कि खांड फंट में हम हिंदी टापिंग आस्तानी से कैसे करेंगे जैसे कि यहाँ स्क्रीन पर आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ मैंने बनाया अपनी छुट्टियों को और मज़दार आज ही Emax कंप्योंट से जुड़े हैं यहाँ पर हमको Emax लिखना है और यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग कि यहाँ हमारा खांड फंट है तो यहाँ पर हमको लिखना Emax जैसे यहाँ पर लिखा मैंने Emax देखिए और यहाँ पर यहाँ हिंदी नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पर हम बताएंगे कि खांड फंट में हिंदी में टापिंग कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको यह बता दें कि आपके सिस्टम में खांड फंट का इंस्टाल होना अनिवार है और यदि current font install नहीं है तो इसको आप नहीं कर पाएंगे और यदि current font install नहीं है तो इसको download करना पड़ेगा download कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ आप यहाँ पर दिखें मैंने chrome on किया हुआ है और यहाँ पर लिखना पड़ेगा download current font और अब यहाँ पर दिखिए यहाँ पहली साइट पर चले आएंगे हम यहाँ पर क्लिक किया हमने और यहाँ पर कुछ आपसन दिखिया गया है यहाँ पर लिखा हुवा download family तो यहाँ पर क्लिक किया मैंने और यहाँ पर देखेंगे download हो गया है यहाँ पर राट किलिक है मैंने और यहाँ इन फोल्डर पर क्लिक करना है और यहाँ पर करेंगे हम extract to khand one और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा khand का fund हमको प्राप्त हो गया है यानि कि यहाँ पर इन fund को install करना है तो मैं यहाँ पर केवल एक fund को install करूँगा बोल्ड वाले को तो इस पर देख डबल क्लिक किया मैंने और install पर क्लिक किया और अब यहाँ fund install हो गया है इसी तरीके से आप और fund को install कर लेंगे और यहाँ से close की देखे मैंने इसको और अब यहाँ पर चलना आपको chrome पर दुबारा से गूगल इन्पूट यहाँ पर लिखा मैंने गूगल हिंदी इन्पूट और यहाँ पर पहली साइट पर चले आना है यहाँ पर क्लिक किया मैंने और यहाँ पर लिखना आपको हिंदी में जैसे लिखा मैंने e-max तो यहाँ पर दिखिए suggestion आ गया है e लिखा मैंने और यहाँ लिखा मैंने max हो गया है अब इसको मैं copy करूँगा e से कर लिया है मैंने select control c से मैंने copy कर लिया है और अब यहाँ coral drop दिखिया गया है और यहाँ पर कर लेते हैं उसको control भी यानि कि paste तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अब यहाँ पर ठंट सपोर्ट कर रहा है यानि कि आप यहाँ पर क्रोम में कुछ भी टाइप करेंगे आप हिंदी में उसको paste करें coral drop में तो वह अच्छी तरह से सपोर्ट करेगा अगर याप वीडियो आपको समझ में आ गया हो और जानकारी पसंद आई हो तो आप कमेंट करके हमको जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें और अगर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब भी करें अधर वाईज वीडियो को स्किप करें मिलते हैं आगले वीडियो हम तब तक के लिए जैहिंद